आज मैं जो रेशिपी बता रही हूं वह खाने में बहुत टेस्टी सबको पसंद आता है मैंगो आइस क्रीम बहुत इजी वे में बता रही है जैसे मार्केटिम मिलते हैं एक दम उसी तरह का टेक्शर आएगा आप सबसे फ़हले मैंगो ले लें इतना आपको बनाना हुसी है मैं दो मैंगो लिए हूँ इसका पर्क निकाल लिए हूँ तिक के इसे मिक्सर चाल में डाल देंगे हम फिर हम इसमें 3-4 चमच दूद पॉडर लेंगे कोई क्रीम नहीं डालने की जरूर है एकदम सस्ता और एकदम मार्केट जैसा टेक्षर में बता रही हूँ आप स्टेप बाइ स्टेप उचीज डालते जाएए फिर दूद लेंगे हाफ कप दूद लेजे कि जिसी साब से आपका मैंगो रहेगा उसी साब से दूद दा लिएगा स्वादर जितना आपको मीठा खाना उसी साब से चीनी मैंगो आजकर बहुत मीठा रहा है इसलिए चीनी में बहुत जादा नहीं डाल रही हूँ आइस्क्रीम वैसे भी लाइठ ही रहता है अब हम इसको ग्राइड कर लेंगे देखिए इस तरह का टेक्शर होना चाहिए बिलकुल भी लंस देखेगा फिर एक बर मिक्सर में चला दीजेगा अब जिस बरतन में आपको बनाना है उसके साचे में आपको डाल देगे मिक्सर आइस्क्रीम आप एक बर जुरूर ट्राइ कीजिएगा पसंद आए आपको बच्छे भी पसंद करें बड़े भी ही पसंद करें एक दम मार्केट जैसे में आइस्क्रीम बता रही हूं अब हम इसको कवर कर कर देंगे ओवरista ट्रॉक देतों ज्याब है तो तीीं से चार घं फ्रीज करने के बाद मैं फिर दिखाऊंगे उल्ड दकने के बाद इसके बाद इसको फिर से एक बाद घंटा धकर देंगे फ्रीजर में जमा देंग तकी सेट हो जाए दूबारा पीषने से एगदम मार्वेड याशा टेक्स्छर आता जो हम फ्रीज में बनाते घर में हल्का सकड़कडा हो तो उस तरह सत नहीं रहे पिखने के बाद एकदम मार्केर बनके तयार है अब मैंसे प्रेट पर निकार के दिखाती है एकदम मार्केट जैसा मैंगो आइसक्रीम जो मिलता है उसी तरह से दीजे फ्रेंस हमारा mango ice cream बनके एक दम तयार है एक दम मार्केट में जैसा मिलता सॉफ्ट मुह में उंखाने से पिखने लगता उसी तर से कड़ा नहीं रहेगा जिस तर से मैंने एक बार ग्रैंड किया बनाने के बाद उसी तर से आप भी करिएगा मैं काटके भी दिखाती हूँ आप चाहे तो ग्रेट के अवग नारियल या गरी डाल सकते है उपर से ठीक है अब मैं काटके भी दिखाती हूँ आपको लिजिए बनके हमारा mango ice cream बहुत ही कम इंग्रीडियंट पर बनके तयार है एक दम मार्केट की तरह आप ज़रूर की दिएगा